So, Infinix ते और एक budget category smartphone launch कर दिया, which is Infinix Smart 5 और जहां पर आपको मिल रहा है काफी budget category specifications. स्टार्ट करते हैं, यहां पर 6.6 इंच का HD plus resolution डिस्पले दिया गया, जो एक TFT IPS डिस्पले है, और डिस्पले का क्वालिटी जनरली Infinix में काफी अच्छा होता है, इसमें कोई भी कंप्लेन मैं नहीं करना चाहता हो, budget की साब से अच्छा का सा दिस्पले वो लुग देता है, और एक जो हाइलाइटिंग फीचर इस डिवाइस का हो है, 5000 इमीज का बैटरी वो 10 वाट का चार्जिंग, जी हाँ, budget काड़िके रेलेकें डिस्पले और बैटरी में कोई भी कंप्रोमाइस उन्होंने नहीं किया, like Infinix, Smart 4 Plus, next आगे आते हैं यहां पर 3GB RAM, 32GB ROM यह भी 3GB RAM, 400GB अलग लग वेरियंट आपको देखने को मिल सकता है, RAM ROM वेरियंट अगर देखा जाए, 2GB RAM, 32GB RAM, 3GB RAM, 64GB ROM इसके इसाब से यहां पर Android 10 का Go Edition देखने को मिलेगा, प्रोसेसर काफी सर्प्राइसिंग है क्योंकि मुझे कहीं पर भी इसका exact प्रोसेसर उसके बारे में इंफ्रोम 32GB, ऐसा ही कुछ हो सकता है, कैमरा के बारे में बात केजिए, 13MP का प्राइमेरी सेंसर उसके साथ और दो कैमरा दिया गया है, दोनों ही फिक्स्ट फोकस QVG कैमरा है, लेकिन क्या काम के लिए पता नहीं है, triple LED फ्लेश मिलता है, सेल्फी अकर देगा जाए, 8MP के सेल्फी कैम ये वाला smartphone इंट्रनाशनल मार्केट के लिए लांच हुआ है, इंडिया और नाइजिरिया में बहुत ऐजिए लांच होने वाले है, आप बताव ये वाला smartphone अगर इंडिया में लांच होता है, तो कितने प्राइस में लांच होना चाहिए, जरू से कॉमन करके बताएगा, औ को सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसे ही लीटेस्ट टेक्न लोजीकल वीडियो देखने के लिए इस वीडियो में अब तक लिए इतना ही दिस यो रोस्तर में साइन आप में रियाड़ ओप तो सी यू इन माई नेक्स्ट वीडियो बाई